bihar में चल रही Sipahi Bahali में दो फर्जी महिला अभ्यर्थियों को पकड़ा गया है। दोनों ही परीक्षार्थियों ने स्वीकार किया कि सिपाही बहाली के लिए लिखित परीक्षा में अपनी जगह दूसरे को बैठाया था। सिपाही बहाली प्रक्रिया में शुक्रवार को चल रही शारीरिक दक्षता परीक्षा में दो महिला अभ्यर्थियों को उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कर पुलिस ने हिरासत में भेज दिया है। बता दें कि bihar में चल रही सिपाही बहाली शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान पटना हाई स्कूल के मैदान पर दोनों आवेदिकाओं के अंगुलियों के निशान नहीं मिले। शक होने पर उनसे पूछताछ की गई। पूछताछ में दोनों ने फर्जी तरीके से लिखित पास होने की बात स्वीकार की। शुक्रवार को 909 महिला परीक्षार्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा में उपस्थित हुई। इनमें अंतिम रूप में तीन सौ उनसठ सफल हुई। इसके पहले दौड़ में 660 अभ्यर्थी सफल रही, जबकि 240 अभ्यर्थी असफल हुई। ऊंचाई और वजन माप में दो असफल रही। कोरोना गाइडलाइंस के अनुसार शारीरिक दक्षता जांच चल रही है। गौरतलब है कि करीब साढ़े ग्यारह हजार महिलाओं ने सिपाही बहाली की लिखित परीक्षा में सफलता हासिल की है। 11 मार्च तक इनके लिए शारीरिक दक्षता परीक्षा निर्धारित की गई है। इसके बाद 8 अप्रैल तक पुलिस अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा जो है वो आयोजित की जाएगी। और अब इस तरह का मामला सामने आना कहीं ना कहीं भर्ती आयोग की चिंता बढ़ाता है कि किस तरह दो महिला अभ्यर्थी फर्जीवाड़ा कर मेंस में अपने जगह पर किसी दूसरी अभ्यर्थी को भेज करके शारीरिक दक्षता परीक्षा तक पहुंच जाती हैं। और अब चुनौती होगी कि ऐसे जो अन्य अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हैं उनको रोका कैसे जाए। Bureau report, live Bihar. Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।